दोस्तों, निवेश करने के लिए आपको वैसे बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप मंथली बेसिस पर थोड़े बहुत सेविंग करें, लेकिन अगले 10 से 15 साल के अंदर आपको एक बड़े फंड की ज़रूरत है, यानी कि आपको 60-70 लाख रुपए या फिर 1 करोड़ रुपए का फंड चाहिए आने वाले कुछ सालों में, और अभी आपकी इनकम कोई ज़्यादा नहीं है, मंथली बेसिस पर आप ज़्यादा से ज़्यादा 25-30 हज़ार रुपये की इनकम कर पाते हैं। इसी इनकम से आप थोड़ी बहुत सेविंग कर सकते हैं और इसी सेविंग से आप निवेश प्लान करना चाहते हैं और इसी से आप एक बड़ा फंड भी बनाना चाहते हैं। तो क्या हम Mutual Funds के अंदर आज की डेट में पैसे को निवेश करते हैं तो क्या हम एक बड़ा फंड बना सकते हैं? तो दोस्तों, Mutual Fund प्लान के अंदर आपको ऐसे प्लान मिल जाते हैं जिसके अंदर आप सिर्फ उन्नीस सौ रुपये बचत करते हैं और इसे निवेश करते हैं। तो दोस्तों, आज हम जिस प्लान की बात करने वाले हैं ये Mutual Fund का एक धाकड़ फंड है। इसके अंदर उन्नीस सौ रुपये मंथली निवेश करते रहने से अगर आपका टारगेट 1 करोड़ रुपए फंड बनाने का है आने वाले कुछ टाइम के अंदर, तो इसे आप पूरा कर सकते हैं। Mutual Funds के अंदर लगातार जो रिटर्न है वो पिछले 10 साल से काफ़ी शानदार आपको मिला है। और दोस्तों, Mutual Fund के कुछ ऐसे भी प्लान हैं जिन्होंने 10 साल से लगातार जो रिटर्न है वो 20 से 30% भी दिया है। यानी जिन लोगों ने इन Mutual Fund प्लान के अंदर पैसे को निवेश किया, आज उनके पास एक बड़ा फंड है। और दोस्तों, आज हम जिस प्लान की बात करने वाले हैं, आप देखेंगे कि इस प्लान का रिटर्न लगातार 10-15 साल से एनुअली कंपाउंड रिटर्न 27% से ज़्यादा है। लेकिन आने वाले टाइम में अगर आपको इससे कम भी रिटर्न मिलता है और आप कम पैसे निवेश करना चाहते हैं मंथली बेसिस पर SIP के थ्रू, तब भी इस प्लान के अंदर आप एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों, लगातार Mutual Fund के अंदर जो निवेश है वो रिटेल इन्वेस्टरों ने काफ़ी ज़्यादा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा किया है। Mutual Fund का कुल ईएम 50 लाख करोड़ रुपए पार कर चुका है और इसमें सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी रिटेल investor की है। यानी आम लोगों ने Mutual Funds के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैसे को निवेश किया हुआ है। और अगर आप Mutual Funds में पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ से आप कम पैसे से बड़े फंड बनाने के टारगेट को बहुत जल्दी पूरा भी कर सकते हैं। और दोस्तों, जिस प्लान की हम बात कर रहे हैं यह है निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड। दोस्तों, इस फंड का रिटर्न 27% है और वो भी लगातार करीब 15 साल से, जबकि पिछले 5 साल से फंड ने लगातार कंपाउंड रिटर्न 30% दिया है। 3 साल में 35%, लास्ट 1 ईयर में 61% और 6 मंथ में भी फंड ने शानदार 20% से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। दोस्तों, Nippon India small cap fund एक ऐसा फंड है जिसके अंदर अगर आप पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ से आप एक ज़बरदस्त फंड बना सकते हैं। कैसे, इसे भी हम समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप उन्नीस सौ रुपये मंथली की SIP स्टार्ट करते हैं और आपको रिटर्न मिलता है 25% का, लेकिन आप स्टार्टिंग सिर्फ 5 साल तक SIP को कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पर आप निवेश करेंगे 1,14,000 और इसमें रिटर्न होगा 1,13,000, यानी 5 साल में आपके पास 2,27,000 रुपये का फंड होगा। लेकिन अगर हम 10 साल की बात करें तो 2,28,000 रुपये आप निवेश करके 10,12,000 रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें 7,84,000 रुपये का रिटर्न होगा।
जबकि दोस्तों अगर हम पंद्रह साल की बात करें तो यहाँ पर आप तीन लाख बयालीस हज़ार रुपये निवेश करके सैंतीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और तैंतीस लाख तिहत्तर हज़ार का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपका टारगेट 1 करोड़ रुपये फंड बनाने का है तो यहाँ पर 19 साल तक अगर आप उन्नीस सौ रुपये मंथली की SIP कंटिन्यू करते हैं तो कुल चार लाख तैंतीस हज़ार रुपये निवेश करके आप एक करोड़ एक लाख रुपये का फंड बना सकते हैं और इसमें 27 लाख रुपए का रिटर्न होगा और इसमें सत्तानवे लाख रुपए से ज़्यादा का रिटर्न होगा। दोस्तों अगर हम यहाँ पर इस प्लान के एनएवी नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की बात करें तो यह है वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीज़, यानी कि एनएवी का जो भी प्राइस होता है और जो भी आप पैसा निवेश करते हैं तो आपको करंट एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती हैं। फंड की रेटिंग 4 है, पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है, यानी इतने पैसे लोगों ने प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। जबकि मिनिमम अगर आपके पास उन्नीस सौ रुपये भी नहीं है, सौ रुपये SIP से आप निवेश कर सकते हैं। यहाँ पर टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें स्टॉक काफ़ी बेहतर है। इसमें tube investment, Voltamp transformer, H D F C bank, multi commodity exchange of India, APAR industry, state bank of India, यानी कि दोस्तों 202 स्टॉक हैं कुल मिलाकर पोर्टफोलियो में, जिनके अंदर अलग-अलग परसेंटेज में पैसे को निवेश किया गया है और यहाँ पर सारा पैसा इक्विटी के अंदर 95% पैसे को यूज किया गया है। लेकिन यहाँ पर सेक्टर वाइज पैसे को डिवर्सिफाई किया गया है और सबसे ज़्यादा पैसा कैपिटल गुड सेक्टर के अंदर निवेश किया गया है 19%। इसके अलावा financial sector, services, health care, consumer staple, chemical, construction, technology, automobile sector, यानी कि सारे ही सेक्टरों के अंदर पैसे को डाला गया है, जिससे यहाँ पर फंड ने लगातार जो रिटर्न है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त दिया है। फंड का बीटा 0.80 है, यानी फंड ने कम रिस्क के साथ काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है। दोस्तों अगर मानते हैं कि कोई दो फंड है और एक का बीटा एक से कम है और एक का ज़्यादा है, तो माना जाता है कि जिस फंड का बीटा कम है एक से, उसने कम रिस्क लेकर ज़्यादा प्रॉफिट दिया है, जबकि दूसरे वाले फंड जिसका बीटा एक से ज़्यादा है उसने ज़्यादा रिस्क लेकर कम प्रॉफिट दिया है। यहाँ पर फंड के खर्चे की बात करें तो ये भी कम है, 0.70% का, यानी कि फंड में कम रिस्क के साथ काफ़ी अच्छा आपको प्रॉफिट मिला है। जबकि Mutual Funds में रिटर्न पर टैक्स है 15% एक साल से पहले और एक साल के बाद आपको 1 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट पर 10% L T C G tax. Fund को मैनेज करें समीर रिच 2017 और तेजस सेठ 2023 से। लेकिन अगर हम बात करते हैं Nippon India mutual fund house की, तो दोस्तों रैंक टोटल एसेट के हिसाब से इंडिया में 6 नंबर पर है, 4,35,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है, जबकि यहाँ पर 1995 को ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों Mutual Fund PLAN के अंदर, तो दोस्तों निप्पॉन इंडिया के इस स्मॉल कैप फंड के अंदर अगर आप SIP के थ्रू मंथली बेसिस पर सिर्फ उन्नीस सौ रुपये मंथली निवेश करते हैं तो आप 19 साल के अंदर यहाँ पर सिर्फ निवेश करेंगे चार लाख तैंतीस हज़ार रुपये और इससे 1 करोड़ रुपये फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों Mutual Funds के अंदर शॉर्ट टर्म में करेक्शन ज़रूर है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम निवेश करने का है तो आप अपने पैसे पर रिस्क लेकर एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।